Bharat की सबसे सेफ कार बनाने वाली कंपनी Tata Motors, जिसका लोगो हर कार कंपनी मानती है, जिस कंपनी के अंदर जैगवार लैंड रोवर जैसी बड़ी लग्जरी ब्रांड आती है। इस कंपनी की शुरुआत 1945 में as a commercial vehicle manufacturer हुई थी। उस दौर में टाटा बसेस और कार बनाने में ज़्यादा फोकस करती थी और उस दौर में पैसेंजर व्हीकल्स की डिमांड बहुत ज़्यादा कम थी। 1990s का दौर शुरू हुआ, तब विदेशी कार कंपनियां भारत में आने लगी और साथ ही भारत में कार की डिमांड से बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी। और बढ़ते डिमांड को देखते हुए टाटा ने भी अपनी सबसे पहली passenger vehicle Tata Sierra launch की, जो कि इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा हिट साबित हुई। फिर 1998 में टाटा ने टाटा इंडिका लॉन्च की, जो कि कंपनी की सबसे बड़ी फेलियर मानी जाती है। इस कार की मैन्युफैक्चरिंग के वजह से टाटा को बहुत ज़्यादा लॉसेस हुए, जिसके बाद कंपनी बिकने के कगार पर आ गई थी। इसके बाद टाटा Tata Motors को बेचने के लिए फोर्ड कंपनी के पास गई। फोर्ड के एग्जीक्यूटिव्स ने Tata Motors को खरीदने से पहले कहा, हम ये कंपनी खरीद कर आप पर एहसान कर रहे हैं, अगर आपको कार बनानी नहीं आती तो आप इस मार्केट में आए ही क्यों। Ratan tata को इस बात पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और वो सीधा मीटिंग कैंसिल करके भारत लौट आए और ठान लिया कि Tata Motors को एक अच्छी सक्सेसफुल कंपनी बनाकर रहेंगे। फिर धीरे धीरे टाटा ने अपने सारे लॉसेस को रिकवर किया। फिर 1999 से 2007 तक ये कंपनी काफ़ी अच्छी परफॉर्म कर रही थी और भारत की सबसे बड़ी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बन गई थी। उस दौर में लोग कहा करते थे, कार हो तो टाटा की ही हो। और उस वक्त तक Tata Motors की रेवेन्यू $9 बिलियन तक पहुंच गई थी। दूसरी तरफ फोर्ड की सब्सिडरी कंपनी जैगवार और लैंड रोवर ऑलमोस्ट बैंक्रप्सी तक पहुंच गई थी। कंपनी को काफी ज्यादा लॉसेस हो रहे थे, तो उन्होंने जैगवार और लैंड रोवर को बेचना चाहा। तब Tata Motors ने JLR को एक्वायर कर लिया। Tata Motors के इस डिसीजन पर सभी ने कहा, अब Tata Motors के बुरे दिन शुरू होने वाले हैं, क्योंकि Tata Motors हमेशा से 10 से 12 लाख के सेगमेंट में कार बनाती आ रही है और टाटा को कोई आइडिया नहीं कि 1-2 करोड़ की गाड़ी कैसे बेची जाती है। लेकिन टाटा ने सबकी कही बातों को गलत साबित किया और जैगवार लैंड रोवर को एक प्रॉफिटेबल कंपनी बना के रख दी। लेकिन इसके बाद Tata Motors की डाउनफॉल होने शुरू हो गई। इसका सबसे बड़ा रीजन ये माना जाता है कि इनके चीफ एग्जीक्यूटिव्स ने अपने बॉटम लाइंस पर ध्यान ही नहीं दिया। कंपनी की आफ्टर सेल्स सर्विस बहुत ज्यादा खराब थी। लोग गाड़ियां खरीद तो रहे थे लेकिन उन्हें आफ्टर सेल्स सर्विस नहीं मिल रही थी और गाड़ियों के स्पेयर पार्ट भी बहुत मुश्किल से अवेलेबल हो पा रहे थे। ये सारी प्रॉब्लम्स की वजह से टाटा की गाड़ी में बहुत ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा। इसके वजह से लोग दूसरी कंपनियों की गाड़ी लेना बहुत ज्यादा प्रेफर कर रहे थे। और टाटा की गाड़ी ना लेने का एक और रीजन ये भी था कि टाटा की गाड़ियां बहुत ज्यादा ओल्ड मॉडल लगती थी, क्योंकि टाटा ने बहुत लंबे टाइम तक अपने गाड़ियों में कोई नया डिजाइन इंट्रोड्यूस नहीं किया था। और उसके बाद 2009 में टाटा ने लॉन्च की टाटा नैनो, जो कि दुनिया की सबसे सस्ती कार मानी जाती थी। लेकिन इसके मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में नेगेटिव इंपैक्ट ज्यादा पड़ा और इसके बाद टाटा की एक के बाद एक गाड़ियां फ्लॉप होने लगी। उनके सेल्स में काफी ज्यादा गिरावट आ गई और साल 2016 तक टाटा की मार्केट शेयर 17% से गिरकर 4% रह गई थी। और सबने सोचा कि Tata Motors अब बंद हो जाएगी, क्योंकि तब तक सेवरले मोटर्स जैसी बड़ी कंपनी भी इंडिया से एग्जिट कर चुकी थी। फिर साल 2016 में कंपनी में एक बड़ा चेंज आया। वो चेंज था कंपनी का CEO बदला गया। कंपनी को एक नया CEO मिलने के बाद कंपनी में काफी ज्यादा चेंजेस हुए, जैसे कंपनी की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बदल गई, आफ्टर सेल सर्विस में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आई और कंपनियां गाड़ियों की नई नई डिज़ाइन इंट्रोड्यूस करने लगी। कंपनी ने कार की सेफ्टी पर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया और इसे अपने मार्केटिंग कैंपेन में भी यूज़ करने लगे, जैसे इंडिया की सबसे ज़्यादा सेफेस्ट कार टाटा की नेक्सॉन इंडिया की सबसे पहली 5 स्टार रेटेड कार बनी, जो कि पहले इंडिया की सबसे ज़्यादा सेफेस्ट कार थी। और उस समय तक कोई भी कार 2 या 3 स्टार से ज़्यादा रेटिंग नहीं दे पाती थी। और उसके बाद टाटा ने एक के बाद एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाली कार इंट्रोड्यूस करी और इसी के साथ 2020 में इन्होंने लॉन्च किया इंडिया का सबसे पहला ईवी कार, जो कि थी Tata Nexon ईवी, जिसका मार्केट कैपिटल अभी 70% तक है। और आज के समय Tata Motors इंडिया की तीसरी सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली कार है।